पिछले कुछ दिनों से एक नया संधिवात का प्रकार काफ़ी उभर कर दिखने लगा है, चिकनगुनिया arthritis. तो चलिए आज देखते हैं चिकनगुनिया arthritis के बारे में। ये क्या होता है, इसका निदान कैसे होता है और ट्रीटमेंट कैसे होता है। सबसे पहले तो भले ही नाम चिकनगुनिया arthritis हो, लेकिन इसका चिकन से कोई भी लेना देना नहीं। ये एक वायरल बीमारी है और मच्छरों से फैलती है। मच्छर के काटने से ये चिकनगुनिया वायरस शरीर में प्रवेश करता है और फैलता है। एक बार यह शरीर में आ जाए तो काफ़ी लोगों को बुखार आता है। जनरली काफ़ी ज़्यादा होता है या हाई ग्रेड बुखार होता है। काफ़ी लोगों को इसके साथ त्वचा पर दाने या रैश उठते हैं। लोगों को लगता है कि ये बुखार की गोलियों की एलर्जी है। बुखार के एक दिन पहले या बुखार के दिन जोड़ों में दर्द चालू हो जाता है, जोड़ों में सूजन हो जाती है। सिर्फ जोड़ों में ही नहीं तो मांसपेशियों में भी दर्द हो सकता है। ये दर्द कभी-कभी इतना ज़्यादा होता है कि उठना चलना भी मुश्किल हो जाता है। आंखें लाल हो सकती है। अगर किसी को पहले से संधिवात है तो ये उसे और बढ़ा सकता है। इसका डायग्नोसिस कैसे होता है? बुखार, रैश या जोड़ों का दर्द चिकनगुनिया के इन्फेक्शन के सजेस्टिव होते हैं। इसकी ब्लड टेस्ट की जा सकती है। एक चिकनगुनिया आरएनए पीसीआर टेस्ट, ये बुखार के समय पॉजिटिव आती है। दो चिकनगुनिया आईजीएम एंटीबॉडी टेस्ट, ये पाँच से सात दिन में पॉजिटिव आ सकती है। क्या इसका इलाज है? हाँ, ज़रूर है। बुखार के समय तो पैरासीटामोल से बुखार को ठीक किया जाता है। बुखार के बाद अगर आपको जोड़ों में या शरीर में दर्द हो तो जल्द से जल्द रूमेटोलॉजिस्ट को मिलिए। एनएसएआईडीज, स्टीरॉइड्स और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन और काफ़ी कुछ अलग गोलियां हैं जिनसे ये ठीक हो सकता है। एनएसएआईडीज और स्टीरॉइड्स लंबे समय तक नहीं लगती है, थोड़े समय तक लेनी पड़ती है। अगर इसे ठीक नहीं किया जाए तो ये जोड़ों का दर्द काफ़ी समय तक, महीनों महीनों तक, कभी-कभी सालों सालों तक भी चल सकता है। तो ये पूरी अच्छी होने वाली बीमारी है। अगर आपको है या आप किसी को जानते हैं जिन्हें है, जल्द से जल्द रूमेटोलॉजिस्ट को मिलिए।